आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पॉलिटिकल साइंस की और यह है BA programme second year semester है तीसरा, ठीक है। ये प्रोग्राम में भी होता है ये Topic तुलनात्मक राजनीति का, और ये ऑनर्स वाले स्टूडेंट के पास भी होता है ये। एमए अगर आप पॉलिटिकल साइंस में कर रहे हैं इग्नू से या कहीं और से, तो भी आपके पास ये राज, तुलनात्मक राजनीति Topic होता है, या फिर आप देश की किसी भी यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, अगर आप पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हैं तो ये Topic आपके पास सौ परसेंट आपको ये Topic पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। तुलनात्मक राजनीति का पहला वीडियो है ये, इस पर एक दो वीडियो और आएंगे और तब ये जाके Topic खत्म होगा। तो देखिए इसमें पूरा बेसिक आपको समझा दूंगा, डेफिनेशन वगैरह बता दूंगा, इंट्रो बता दूंगा, अच्छे से आप समझ जाएंगे। फिर इसका अगले Topic पे चलेंगे अब। तो देखिए तुलनात्मक राजनीति Comparative Politics के बारे में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, और Topic जो होता है कुछ इस तरीके से होता है, तुलनात्मक राजनीति, स्वरूप, महत्व एवं विकास। इस तरीके से कोई आपकी यूनिट वगैरह आपको मिल सकती है, ठीक है। तो देखिए एक बार वीडियो शुरू करने से पहले आप क्वेश्चन पेपर में देख लो कि आखिर क्वेश्चन जो आता है, पहला ही क्वेश्चन आपके पेपर में, जब आप पेपर देने जाओगे तो पहला ही क्वेश्चन तुलनात्मक राजनीति का होगा, ठीक है। तो यह आएगा ही आएगा। तो इसमें क्वेश्चन आता किस लैंग्वेज में, इसे समझिए। कह रहे हैं कि तुलनात्मक राजनीति से आप क्या समझते हैं, यानी कि आपको पहले ये बताना है कि तुलनात्मक राजनीति क्या है। इसके बाद कह रहे हैं कि तुलनात्मक राजनीति राजनीति की बदलती प्रकृति और विषय क्षेत्र की विवेचना करो, ये इसका दूसरा हाफ पोर्शन है, ठीक है। तो ये हो गया। एक और क्वेश्चन पेपर आप देखिए, तुलनात्मक राजनीति से क्या अभिप्राय है और तुलना करने की विधियों की विवेचना कीजिए। तो आपसे ये दो तरह से दो क्वेश्चन मैंने आपको दे दिए हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे हुए क्वेश्चन है। इसी तरह के क्वेश्चन आपके पेपर में भी आपको मिलेंगे। तो इससे सबसे पहले आपको क्या समझना है कि तुलनात्मक राजनीति क्या है, इसके बाद विधि हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे विवेचना हम बाद में करेंगे, सबसे पहले हम यही समझ जाते हैं कि तुलनात्मक राजनीति आखिर होता क्या है, ठीक है। चलिए समझते हैं इसको। तुलनात्मक राजनीति का अर्थ आपको अगर सिंपल भाषा में समझाऊं, आप कोई भी किताब पढ़ोगे तो आपको यही मिलेगा, किसी एक राजनीतिक व्यवस्था की अन्य राजनीतिक व्यवस्थाओं से तुलना करने के करने के जो तरीका है उसको हम तुलनात्मक पद्धति कहते हैं, ठीक है। इसी प्रकार तुलनात्मक राजनीति का जो मतलब हो जाता है वो होता है विभिन्न देशों के शासन व्यवस्था की आपस में तुलना करना। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। मान लो आप एक राजनीतिक विज्ञान के विद्यार्थी हो और आप बैठे हो तुलना करने के लिए, तुलनात्मक राजनीति के तहत आप दो देशों की व्यवस्था दो देशों की तुलना कर रहे हो। आपने क्या करा, चीन का शासन व्यवस्था ले लिया, दूसरी तरफ आपने भारत की शासन व्यवस्था ले ली। तो आप क्या करोगे, तुलना करोगे। आप ये देखोगे कि वहाँ पे कानून कैसा है, भारत में कानून कैसा है। जैसे भारत में लोकतंत्र है तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे एक ही पार्टी का शासन रहता है, ठीक है। वहाँ पे लोग कम्युनिज्म को ज़्यादा महत्व दिया जाता है वहाँ पे, ठीक है। भारत में जो नीतियाँ हैं वो अलग तरह से होती हैं, चाइना में अगर आप देखोगे वहाँ पे नीतियाँ जो हैं वो अलग तरीके से होती हैं, रूल्स अलग हो सकते हैं दोनों जगह, ठीक है। वहाँ की संस्थाएं अलग हो सकती है, चुनाव व्यवस्था अलग हो सकती है। जैसे भारत में आप देखोगे यहाँ पे बहुत सारी राजनीतिक पार्टी हैं, लेकिन वहाँ पे तो केवल एक ही पार्टी होती है और कम्युनिस्ट पार्टी ही, कम्युनिस्ट पार्टी के लोग ही सत्ता में आते हैं। तो दोनों जगह आप देखोगे तो आपको बहुत सारा अंतर दिखाई देगा। ये जो अंतर होता है, यानी दो देशों की शासन व्यवस्था की तुलना करना, दो देशों के कानून की तुलना करना, दो देशों की चुनाव प्रणाली की तुलना करना, ये आप किसी भी तरीके से तुलना करते हो, संस्थाओं की तुलना करना और उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष की तुलना करना, ये सारा का सारा क्या आ जाता है, तुलनात्मक राजनीति के अंतर्गत आ जाता है। तो अब आपको इस एग्जाम्पल से समझ में आया, आया होगा। चलिए एक बार फिर से पढ़ते हैं। तुलनात्मक राजनीति का अर्थ किसी एक राजनीतिक व्यवस्था की अन्य राजनीतिक व्यवस्था से तुलना करने का जो तरीका होता है उसको हम तुलनात्मक पद्धति कहते हैं। इसके अनुसार तुलनात्मक राजनीति का मतलब हो जाता है कि विभिन्न देशों के शासन व्यवस्था की आपस में तुलना करना होता है, ठीक है। इसमें चलिए और देखते हैं। अगर हम इसको संक्षेप में थोड़ा शॉर्ट में समझें तो क्या होगा कि एक राजनीतिक व्यवस्था की अन्य राजनीतिक व्यवस्थाओं से तुलना करने के तरीकों को तुलनात्मक पद्धति कहते हैं, यह अभी हम पढ़ चुके हैं। और इसके अंतर्गत विभिन्न अध्ययनकर्ता, जो जो तुलना करने वाला है, मान लो आप कर रहे हो तुलना, तो जो आप क्या होगे, अध्ययन करता होगे, तो आप किस किस चीज की तुलना करोगे? तो जो पारंपरिक राजनीति पुराना जो तरीका होता था उसमें केवल दो देशों की शासन व्यवस्था को ही तुलना कर लेते थे, बस इतना ही होता और इससे ज़्यादा नहीं होता था। लेकिन धीरे धीरे उसका जो स्वरूप है वो बदला है। तो समझिए क्या, इसमें देखो, इसमें आप तुलना करोगे राज्यों के कार्य, यानी सरकार के क्या कार्य हैं वहाँ पे। राज्य का मतलब यहाँ पे सरकार से है, ठीक है, व्यवस्था, शासन व्यवस्था से है। राज्यों का संगठन कैसा है, सरकार की वहाँ पे नीति कैसी है, उनके अंतर्गत संस्थाएं कौन कौन सी हैं, राजनीतिक दलों के बारे में आप अध्ययन करोगे, कैसी वहाँ पे राजनीतिक पार्टियां हैं, दबाव समूह कौन कौन से हैं वहाँ पे, ठीक है। तो ये सारा अध्ययन किया जाता है तुलनात्मक राजनीति के तहत। यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। अब समझते हैं थोड़ा आगे। ये तो थी एक घिसी पिटी परिभाषाएं जो आपको घिसी घिसा पिटा मतलब जो आपको ज़्यादातर सभी किताबों में मिल जाएगा, लेकिन इसको थोड़ा एडवांस लेवल पे पढ़ते हैं और थोड़ा सा डीप समझते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने चेंज करे हैं कुछ वर्ड, मैंने किताब से हेल्प ली है और यहाँ पे सिंपल बनाने की कोशिश की है। तो देखिए तुलनात्मक राजनीति केवल आधुनिक युग की देन नहीं है, यानी आज के समय की चीज़ नहीं है ये, बल्कि इसका अपना एक गौरवपूर्ण इतिहास है, यानी ये बहुत ऐतिहासिक, बहुत पुरानी व्यवस्था है। तुलनात्मक राजनीति के विकास की गाथा आज से शुरू नहीं होती, याद रखें, इसकी गाथा शुरू होती है विद्वान अरस्तु से, अरस्तु के समय से शुरू होती है। अरस्तु ने ही सबसे पहले एक सौ अट्ठावन देशों यानी 158 देशों का संविधानों की तुलनात्मक अध्ययन किया। अरस्तु ने क्या करा, विभिन्न एक सौ अट्ठावन देशों का संविधान लिया, उनको बहुत अच्छे से पढ़ा, अच्छे से उनकी शासन व्यवस्था को समझा, वहाँ की सरकार के बारे में पढ़ा, वहाँ के कानून के बारे में पढ़ा, वहाँ के राजनीतिक पार्टियों के बारे में पढ़ा, बहुत अध्ययन किया। उसके बाद इन्होंने क्या करा, राज्य संबंधी सिद्धांतों की नींव रखी। तो आप समझ सकते हो कि इसकी शुरुआत जो है कहीं ना कहीं अरस्तु के समय से हो रखी है, आज से नहीं हो रही है, ठीक है।
आगे देखिए, अरस्तु के बाद अनेक विचारकों ने ये सोचा कि कौन सी शासन व्यवस्था है आ, किसी समाज के लिए ज़्यादा बेहतर हो सकती है। यानी देखो, शासन व्यवस्था बहुत तरह की होती है, कहीं पे लोकतंत्र लोकतंत्र होता है यानी लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था होती है, कहीं पे कम्युनिज्म वाला सिस्टम होता है, कुछ देशों में पूंजीवादी व्यवस्था ज़्यादा बेहतर मानी जाती है, ठीक है, आ, कुछ देशों में साम्यवाद समाजवाद इसको ज़्यादा बेहतर माना जाता है, कहीं पे राष्ट्रपति को ज़्यादा पावर होती है, कहीं पे प्राइम मिनिस्टर को ज़्यादा पावर होती है, ठीक है। हर देश में व्यवस्थाएं अगर आप देखोगे तो अलग अलग होगी, हर देश का अपना संविधान अलग होता है, वहाँ पे रूल्स जो होते हैं वो अलग होते हैं, शासन व्यवस्था अलग होती है और उन देशों का कानून वगैरह सब कुछ अलग है। तो इन्होंने जब सभी चीज़ों का अध्ययन किया और देखा तो विचारकों ने ये सोचा कि आखिर कौन सी ऐसी व्यवस्था है जो किसी समाज के लिए बेहतर हो सकती है, ठीक है। बहुत सारी व्यवस्थाओं में से कौन सी व्यवस्था बेहतर हो सकती है, उनकी इस बात में भी तुलनात्मक शब्द का समावेश है। सोचिए कैसे, जब ये बात कर रहे हैं कि कौन सी शासन व्यवस्था, यानी कौन सी शासन व्यवस्था, कई सारी शासन व्यवस्था होगी, X Y Z A B C, बहुत तरह की मान लो शासन व्यवस्था है, खूब सारी शासन व्यवस्था है, तो वो उन सभी शासन व्यवस्थाओं में देख रहे हैं कि कौन सी शासन व्यवस्था है जो ज़्यादा बेहतर है। अगर वो यानी चूज़ कर रहे हैं, मान लो आपके पास, आप मार्केट में जाते हो, आपको एक शर्ट खरीदनी है, तो आप जाते हो दुकान वाले के पास, वो आपको दस तरह की शर्ट दिखाता है, उसमें आप देखते हो, फिर आप तुलना करते हो कि भाई ये वाली शर्ट ज़्यादा अच्छी है, मुझे ये चाहिए, नहीं मुझे इसका कलर ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मुझे ये चाहिए, नहीं मुझे इसका प्राइस ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मुझे ये चाहिए। आप बहुत सारे फैक्टर को देखते हो, उसके बाद आप देखते हो कि भाई प्राइस भी आपके लिए सस्ता हो, उसका कलर भी आपके लिए अच्छा हो और साइज भी उसके आप, आपके हिसाब से हो, बहुत सारी चीज़ों को देखते हो। इसी तरीके से ये जो विचारक थे ये भी यही सोच रहे थे कि इतनी सारी शासन व्यवस्था है, कौन सी शासन व्यवस्था है जो सबसे बेहतर हो सकती है, कौन सी शासन व्यवस्था। यानी जब कई सारी शासन व्यवस्था में से किसी एक शासन व्यवस्था को चुनने की बात आ रही है तो कहीं ना कहीं ये भी तुलनात्मक शब्द का समावेश इसके अंदर दिख रहा है आपको। समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ? तो इस चीज़ को समझिए। अरस्तु के बाद बहुत सारे विद्वान थे जिन्होंने अपने अपने विचार रखे हैं, तो मैकियावेली, मॉन्टेस्क्यू, मार्क्स, ठीक है, इन विद्वानों ने तुलनात्मक विश्लेषण का विकास करके तुलनात्मक राजनीति का विकास किया। फिर धीरे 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 तुलनात्मक राजनीति का विकास हुआ। अब फिर से समझिए, शुरुआत करता है एक व्यक्ति अरस्तु, बहुत सारे देशों का संविधान पढ़ता है, उनसे बहुत सारी चीज़ों को समझता है और उसके बाद कुछ राजनीतिक सिद्धांत निकालता है। उसके बाद फिर और बहुत सारे विद्वान आते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, उस परंपरा को धीरे धीरे आगे बढ़ाते रहते हैं, उसमें नई नई चीज़ें जुड़ती जाती हैं। तो इस तरीके से ये जो तुलनात्मक राजनीति है इसका धीरे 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 विकास होने लग जाता है, ठीक है, और स्वरूप भी धीरे धीरे बदलता रहता है। इस तरह एक लंबे विकास के दौर से गुजरते हुए तुलनात्मक राजनीति अपने वर्तमान अवस्था तक पहुंच पाई है, ठीक है। तुलनात्मक राजनीति में अनेकों उतार चढ़ाव आए और आज ये एक स्वतंत्र विषय के रूप में हमारे सामने है और बहुत, मतलब आप ये लगा लो कि दुनिया के ज़्यादातर देशों में ये पढ़ा जाता है। अरस्तु से लेकर वर्तमान अवस्था तक तुलनात्मक राजनीति के विकास का अध्ययन हम निम्न प्रकार से कर सकते हैं। देखो, एक तो हम पढ़ेंगे सेकेंड वर्ल्ड वॉर।
जो दूसरा विश्व युद्ध हुआ था तब तक के समय में तुलनात्मक राजनीति का विकास कितना हुआ था, फिर द्वितीय विश्व युद्ध यानी सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद के समय में तुलनात्मक राजनीति का विकास कैसे हुआ, और वर्तमान समय में यानी आधुनिक समय में, आज अगर हम बात करें आज के समय में क्या इसकी स्थिति है, इसको हम देख सकते हैं। तो देखिए ये सारी चीज़ें आपको समझनी है। यानी वर्ल्ड वॉर जो हुआ था दूसरा, वो उन्नीस सौ उनतालीस से लेके 1945 तक हुआ। इससे पहले तुलनात्मक राजनीति का क्या विकास रहा है, फिर इसके बाद क्या विकास रहा है, ठीक है, और आज के समय में क्या है, इन सारी चीज़ों का अध्ययन किया जाता है तुलनात्मक राजनीति के तहत। तो इसमें बहुत सारे बदलाव आए। मैं आपको एक एग्जाम्पल दे के बताता हूँ। जब सबसे पुराने समय में तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन की बात करें तो वहाँ पे केवल केवल और केवल शासन व्यवस्था, दो देश की शासन व्यवस्था को के बीच में तुलना की जाती थी। स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ मैं, लेकिन धीरे धीरे इसमें बदलाव आया। अब यहाँ पे सरकार के बारे में अध्ययन किया जाने लगा, फिर यहाँ पे राजनीतिक जो पार्टियाँ होती है, सरकार की राजनीतिक दल जो होते हैं उसके बारे में अध्ययन किया जाने लगा, फिर संस्थाओं के बारे में अध्ययन किया जाने लगा, ठीक है, फिर दबाव समूह जो होते हैं वहाँ पे दबाव समूह उसके बारे में डिस्कस किया जाने लगा, फिर वहाँ पे व्यवस्था जो है उसके बारे में देखा जाने लगा, वहाँ पे कानून जो है उसको देखा जाने लगा, वहाँ पे लोगों का लोगों पे किस प्रकार से शासन किया जा रहा है, इन सभी चीज़ों को, यानी एक छोटी सी चीज़ से बढ़ते बढ़ते धीरे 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 इसमें समय के साथ साथ बहुत सारी चीज़ें जुड़ती गई और आज के समय में देखें तो बहुत सारे पॉइंट को रख कर उसका अध्ययन किया जाता है। तो आपको समझ में आ गया होगा यहाँ तक। आगे समझिए, तुलनात्मक पद्धति का अर्थ तथा विकास। राजनीतिक शास्त्र में तुलनात्मक पद्धति का प्रयोग प्राचीन समय से ही होता है। मैंने आपको बताया था कि अरस्तु के समय से ही ये तुलनात्मक पद्धति चल रही है। ये कोई नई परिघटना नहीं है कि आजकल में ये शुरू हुई हो। ये पद्धति का प्रयोग जो है वो विभिन्न विद्वानों ने कर रखा है। अरस्तु ने किया था सबसे पहले, उसके बाद मॉन्टेस्क्यू हो गए, सिसरो हो गए, ब्राइस हो गए, फाइनर हो गए, ये हो गए। इसके अलावा भी बहुत सारे विद्वान हैं, पर सबके नाम यहाँ पे आपको याद नहीं रखने, आप केवल दो या तीन नाम याद रखें। सबसे पहले अरस्तु ने ही एक सौ अट्ठावन देशों के संविधान का अध्ययन किया था और कई सारी बातें सामने रखी थी, ठीक है। अब थोड़ा सा मॉन्टेस्क्यू के बारे में पढ़िए। ब्रिटेन और फ्रांस के संविधान की तुलना की थी इन्होंने। इन्होंने दो देश, एक ब्रिटेन दूसरी तरफ फ्रांस, इन दोनों देशों के संविधान का अध्ययन किया, व्यवस्था का अध्ययन किया, सरकार का अध्ययन किया, राजनीतिक पार्टियों का अध्ययन किया, शासन व्यवस्था का अध्ययन किया। उसके बाद शक्ति के सिद्धांत के बारे में इन्होंने शक्ति का सिद्धांत प्रतिपादित किया, ठीक है, दिया। दूसरे विद्वान ने लॉर्ड ब्राइस, लॉर्ड ब्राइस जो थे, इन्होंने तुलनात्मक पद्धति का प्रयोग करते हुए लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था की सफलता के तत्व बताए। इन्होंने ये देखा कि किस किस देश में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था है और इन्होंने बताया कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था किस किस देश में कितना कितना सफल है और ये बेहतर है। ऐसे ऐसे कई सारे विद्वान आए जिन्होंने अपनी अपनी बातें रखी हैं।
फाइनर की बात करते हैं तो फाइनर जो विद्वान थे इन्होंने भी तुलनात्मक पद्धति को ही अपनाया था। तो बहुत सारे विद्वान हैं जो इस चीज़ को अपना चुके हैं। अब थोड़ा सा अरस्तु का योगदान पढ़ना आपके लिए बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि शुरुआत तो कहीं ना कहीं इन्हीं के द्वारा हो रही है, तो समझिए इसको। अरस्तु का तुलनात्मक राजनीति के परंपरागत दृष्टिकोण का जनक माना जाता है। क्यों? क्योंकि सबसे पुराने समय में बात करें तो इन्होंने ही तो सबसे पहले शुरुआत करी थी, जब एक सौ अट्ठावन देशों के संविधान की तुलना की थी। और उसने सबसे अच्छी और बुरी, यानी संविधानों के जब संविधान रखे, पढ़े, समझे, तो उसमें सबसे अच्छी और सबसे बुरी शासन प्रणाली पर विचार दिए। अरस्तु की एक पुस्तक है जिसको कहा जाता है पॉलिटिक्स। अरस्तु ने कौन सी पुस्तक लिखी है? पॉलिटिक्स। इस पॉलिटिक्स में इन्होंने राजनीति अध्ययन की पद्धति, जो जो तरीके होते हैं उस पद्धति से संबंधित कई प्रश्न उठाए और उसका समाधान भी इन्होंने अपनी ही पुस्तक में दिया। कई सारी आ, आ, कई सारे क्वेश्चन भी उठाए इन्होंने और उसके आंसर भी इन्होंने दिए, ठीक है। अरस्तु जो थे इन्होंने राजनीतिक शास्त्र को अन्य शास्त्रों से अलग करके एक स्वतंत्र शास्त्र बनवाया। राजनीतिक शास्त्र को अलग अलग सब्जेक्ट, अलग विषय बनाने के लिए इनका बहुत बड़ा योगदान है। इसी कारण अरस्तु जो है इनको राजनीतिक विज्ञान का जनक बोलते हैं, ठीक है। राजनीतिक विज्ञान का जनक कौन है? अरस्तु है। इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि अरस्तु ने तुलनात्मक पद्धति का विकास किया है और उसके द्वारा ही अरस्तु के द्वारा ही ये तुलनात्मक पद्धति लाई गई थी और बाद में धीरे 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 इसका विकास होता गया और आज के समय में अरस्तु ने जो दिया था जो तुलनात्मक पद्धति, उसी का विकास होता जाता है, उसी को आधार माना जाता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं तुलनात्मक राजनीति की परिभाषा। जब भी आप कोई Topic पढ़ते हो पूरी भूमिका देनी है, पूरा इंट्रोडक्शन ले देना है, कहाँ से आया, कैसे आया, कौन कौन से महत्वपूर्ण थे। परिभाषा भी आपके लिए बहुत जरूरी होती है पेपर में लिखना। वैसे तो आपके राइटर की किताबें पढ़ोगे तो आपको पाँच पाँच, छः छः, सात सात, आठ आठ, दस दस परिभाषाएं भी मिल सकती है एक Topic पे, पर आपको इतनी सारी परिभाषाएं याद नहीं करनी। आप दो या तीन परिभाषा कम से कम याद करो जो आप पेपर में लिख के आओ। अब देखिए जिन वैलेंट के ये एक विदेशी व्यक्ति हैं, इनके अनुसार क्या है समझिए। इन्होंने कहा कि राजनीति वर्तमान विश्व में विभिन्न सरकारों का अध्ययन है, यानी आज के समय में दुनिया भर की सरकारों का अध्ययन है, और उसने इसमें तीन बातों का महत्व तीन बातों को महत्वपूर्ण माना है। सबसे पहले विभिन्न देशों की विधानपालिका, कार्यपालिका तथा न्यायपालिका का अध्ययन करना। दूसरा है राजनीतिक आचरण, राजनीतिक दलों के बारे में जानकारी करना। दबाव समूह जो होते हैं, किसी देश में दबाव समूह का काम कौन करते हैं? दबाव समूह का काम करते हैं वहाँ के लोगों लोग और उनकी एकता। जैसे मान लो किसान है, बहुत सारे किसान किसी चीज़ को लेके आंदोलन कर दें तो वो सरकार पे एक दबाव समूह का रूप दबाव समूह के रूप में दबाव डाल रहे हैं, एक तरह से आप ये समझ सकते हो। चुनाव प्रणाली का अध्ययन किया जाता है, कानून का अध्ययन किया जाता है। यानी इन्होंने कहा कि ये जो तुलनात्मक राजनीति है, तुलनात्मक अध्ययन है, इसके तहत विभिन्न देशों की विधानपालिका को अध्ययन किया जाता है, कार्यपालिका का अध्ययन किया जाता है, न्यायपालिका का अध्ययन किया जाता है, वहाँ के राजनीतिक पार्टियों का अध्ययन किया जाता है, दबाव समूह का अध्ययन किया जाता है, वहाँ की चुनाव प्रणाली का अध्ययन किया जाता है, उन देशों के कानून का अध्ययन किया जाता है, उसकी तुलना की जाती है, ठीक है, ये बता रही हैं। दूसरे विद्वान हैं एडवर्ड ए फ्रीमैन, इनके अनुसार देखिए, फ्रीमैन कहते हैं कि तुलनात्मक राजनीति का अध्ययन राजनीतिक संस्थाओं तथा सरकारों के विभिन्न प्रकार के तुलनात्मक विवेचन तथा विश्लेषण करता है। तो अब आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे समझना नहीं होता अब डेफिनेशन में हमें ज़्यादा कुछ, क्योंकि डेफिनेशन की आप लैंग्वेज भी चेंज नहीं कर सकते। जिसने जैसी डेफिनेशन दी है आपको वैसी ही डेफिनेशन पढ़नी होती है और पेपर में उसी तरीके से लिखनी होती है। तो आप इसे समझें, ठीक है, देखें। एक है आर सी मैक्रीडीस, इन्होंने क्या कहा है इनका समझिए। हेरोडोट्स जो कि इतिहास के पिता कहलाते हैं, हेरोडोट्स और अरस्तु के समय से ही राजनीतिक मूल्यों, विश्वासों, संस्थाओं, सरकारों और राजनीतिक व्यवस्थाओं में विविधताएं जो थी, वैरायटी जो थी वो बहुत ज़्यादा थी, और इन वैरायटी में समान तत्वों की छानबीन करने के प्रयास को तुलनात्मक राजनीति विश्लेषण कहा जाता है। यानी ये दोनों ये कहते हैं कि हेरोडोट्स और अरस्तु के समय से ही राजनीतिक मूल्यों में, विश्वासों में, संस्थाओं में, सरकारों में कुछ वैरायटी थी, ठीक है, विविधताएं थी, और उन विविधताओं में समान चीज़ें ढूंढनी है, समान चीज़ों को की खो, खोजबीन या फिर छानबीन करने का प्रयास ही राजनीतिक विश्लेषण और तुलनात्मक राजनीति कहलाता है। ये अलग अलग तरह से लोगों ने डेफिनेशन दे रखी है। तो ये था हमारा आज का पहला वीडियो, ठीक है। अगर आप बीए में हैं, चाहे आप प्रोग्राम में हो, चाहे आप ऑनर्स में हो, आप एमए पॉलिटिकल साइंस से कर रहे हैं तो आपके में ये Topic मिलेगा। आप कहीं के भी स्टूडेंट हो, चाहे आप डीयू से हो, एसओएल से हो, रेगुलर से हो, एनसी वेब से हो, ठीक है, चाहे आप इग्नू से हो, चाहे आप जामिया से हो, चाहे आप पूरे देश में किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, ये Topic पूरे देश में पढ़ाया जाता है, ठीक है। पूरे देश में क्या, पूरी दुनिया में पढ़ा जाता है Comparative Politics. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप बिल्कुल इसे पढ़ें, समझें। पहला वीडियो था ये, कैसा लगा आपको आप मुझे कमेंट में बताएं, और इसके बाद दूसरा वीडियो जल्दी लेके आते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching सभी को। जय हिंद, जय भारत।